सुप्रीम कोट के फैसले को सभी स्विकार कर रहे हैं समान कर रहे हैं और आज ना किसी की हार हुई है ना किसी की जीत हुई प्राशियों नमस्कार मैं आज दिन भर पंजाब में था और दिल्ली पहुंचने के बाद मेरा मन करता था कि आप से भी कुछ समवाद करूँ आज सुप्रीम कोट ने एक ऐसे महत्वपून मामले पर फैसला सुनाया है जिसके पीशे सैंकडो वर्षों का एक दिर्ग कालिन इतिहास है पूरे देश की ये इच्छा थी कि इस मामले की अदालत में हर रोच सुनवाई हो जो हुई और आज निल्मय आचुका है दसकों तक चली न्याय प्रक्रिया और उस पूरी प्रक्रिया का अब समापन हुआ है साथियों पूरी दुनिया ये तो मामती ही है कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्रिक देश है आज दुनिया ने ये भी जान लिया है कि भारत का लोकतंत्र कितना जीवन्त है और कितना मजबूत है फैसला आने के बाद जिस प्रकार हर वर्ग ने हर समुदाय ने हर पंध के लोगों ने पूरे देश ने खुले दिल से इसे श्विकार किया है वो भारत की पुरातन संस्कृति परंपराव और सद्भाव की भावना को प्रतिमिब्बित करता है बाई और भेनों भारत जिसके लिए जाना जाता है और हम इस बात का गर्व से उलेग भी करते हैं विवीदता में एकता आज यह मंत्र अपनी पुरुनता के साथ खिला हुआ नजर आता है गर्व होता है हजारों साल बाद भी किसी को विवीदता में एकता भारत के इस प्राण तत्व को समझना होगा तो वो आज के एतियासिक देन का आज की घटना का जरूर उलेक करेगा और ये घटना इतियास के पन्नों से उठावी नहीं है सवासो करूर देशवासी खुद आज एक नया इतियास रच रहे हैं इतियास के अंदर एक नया स्वर्णिम प्रिष्ट जोड रहे हैं साथियों भारत की न्याय पालिका के इतियास में भी आज का ये दिन एक स्वर्णिम अध्याय की तरह है इस विशे पर सुनवाई के दवरान सुप्रीम कौट ने सब को सुना बहुत धैरियस में सुना और पुरे देश के लिए खुशी की बात है कि फैसला सर्वसम्मती से आया एक नागरी के नाते हम सब जानते हैं परिवार में भी छोटा मसला सुलजाना हो तो कितनी दिक्कत होती है ये कारिया सरल नहीं है सुप्रीम कौट ने इस फैसले के पीशे दरड इच्छा शक्ति के दर्शन कराए है और इसलिए देश के न्यायाधिश न्यायालय और हमारी न्याय प्रणाली आज विशेश रुप से अभिनंदन के अधिकारी है साथियों आज नव नवंबर है नव नवंबर ही वो तारिक थी जब बरलीन की दिवार गीरी थी दो विप्रित धाराओं ने एक जुठ होकर नया संकल्प लिया था आज नव नवंबर को करतारपूर साहिब करिडोर की शुरुवात हुई है इसमें भारत का भी सैयोग रहा है पाकिस्तान का भी आज अयोध्या पर फैसले के साथ ही नव नवंबर की ये तारिक हमें साथ रहकर आगे बढ़ने की सीख भी दे रही है आज के दिन का संदेश जोडने का है जूडने का है और मिलकर जीने का है इस विशे को इन सारी बातों को लेकर कहीं भी कभी भी किसी के मन में कोई कटूता रही हो तो आज उसे तिलांजली देने का भी दिन है नए भारत में भाय कटूता नकारात्मक्ता का कोई स्थान नहीं होना चाहिए साथियों सर्वोच्च न्यायले के आज के फैसले ने देश को ये संदेश भी दिया है कि कटीन से कटीन मसले का हल सम्विधान के दाएरे में ही आता है हमें इस फैसले से सीख लेनी चाहिए कि बले ही कुछ समय लगे लेकिन फिर भी धैर ये बना कर रखना ही सर्वोची था है हर परिस्तिति में भारत के सम्विधान भारत की न्याईक प्रणाली ये हमारी महान परंपरा उस पर हमारा विश्वास अडिग रहे ये भावत महत्वपून है साथियों सर्वोच अदालत का ये फैसला हमारे लिए एक नया सवेरा लेकर के आया है इस विवात का भलेई कई पीडियों पर असर पड़ा हो लेकिन इस फैसले के बात हमें ये संकल्प करना होगा कि अब नई पीड़ी नए सरे से न्यू इंडिया के निर्मान में जुटेगी आईए एक नई शुरुवात करते हैं अब नए भारत का अंदिर्मान करते हैं हमें अपना विश्वास और विकास इस बात से तै करना है कि मेरे साथ चलने वाला कहीं पीछे तो नहीं छुट रहा हमें सबको साथ लेकर सबका विकास करते हुए सबका विश्वास हासिल करते हुए आगे ही आगे बढ़ते ही जाना है साथियों राम मंदिर के निर्मान का फैसला सुप्रिम कौट ने दे दिया है अब देश के हर नागरिक पर राष्ट निर्मान की जबाबदारी और बढ़ गई है इसके साथ ही एगनागरिक के तौर पर हम सभी के लिए देश की न्याइक प्रक्रिया का पालन करना नियम काइदों का सम्मान करना ये दाइत्व भी पहले से अधिक बढ़ गया है अब समाज के नाते हर भारतिय को अपने कर्टव्य अपने दाइत्व को प्रात्विक्ता देते हुए काम करना हमारे लिए उजवल भविश्च के लिए बहुत अनिवार्या है हमारे बीच का सवहार्थ हमारी एक्ता हमारी शान्ती हमारा सद्भाव हमारा सने देश के विकास के लिए बहुत महत्पपून है हमें भविश्च की और देखना है भविश्च के भारत के लिए काम करते रहना है भारत के सामने चुनोतियां और भी हैं लक्ष और भी हैं मंजीलें और भी हैं हर भारतिय साथ मिलकर साथ चलकर ही इन लक्षों को प्राप्त करेगा मंजीलों तक पहुँचेगा मैं फिर एक बार आज नव नवंबर के इस महत्वपूंड दीन को याद करते हुए आगे बंदे का संकल्प लेते हुए आप सबको आने वाले त्योहारों की मैं कल इद का बड़ा पवीत्र त्योहार है उसके लिए भी बहुत-बहुत छुप कामनाई देता हूँ धन्यवाद जिया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अयुद्या पर फैसले के बाद देश को संबोधित किया प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि आयुद्धिया पर कोट ने फैसला सुनाया है जिसके पीछे सैक्डो वर्षों का एक इतिहास रहा है पूरे देश की इच्छा थी कि इस मावले में अदालत में हर रोज सुनवाई हो और आज फैसला आ चुका है दशोकों तक चली नयाय प्रक्रिया और उस प्रक्रिया का समापन हुआ है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने ये भी कहा कि पूरी दुनिया मानती है कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोक्तांत्रिक देश है और इस फैसले के आने के बाद जिस तरह से हर किसी ने खुले दिल से से स्विकार किया है ये भारत की परंपरा को दर्शाता है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने ये भी कहा कि कानून का सम्मान करना हम सभी का करतव है साथी साथ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने एद की शुब कामनाय दी शांती सोहार्द इसने देश के लिए बहुत जरूरी है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने संबोधन में ये भी कहा तो अयोध्या पर फैसला आने के बाद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने पहली बार देश को संबोधित किया और अपने संबोधन में जो बाते कहीं उसके तहट प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने ये कहा कि पुरे देश की इच्छा थी कि इस मामले में अदालत में हर रोज सुनवाई हो और आज फैसला आ चुका है दशकों तक चली न्याय प्रक्रिया और उस प्रक्रिया का समापन हुआ है साथी साथ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने ईद की शुपकामनाई भी दी कहा कि शांती सुहार्द इसने देश के लिए बेहत जरूरी है अयोध्या के फैसले के पीछे लंबा इतिहास रहा है भारात मिवित्ता में एक्ता के लिए जाना जाता है आज सुप्रिम कौट ने एक ऐसे महत्वपून मामले पर फैसला सुनाया है जिसके पीछे सैंकडो वर्षों का एक दिर्ग कालिन इतिहास है पूरे देश की ये इच्छा थी कि इस मामले की अदालत में हर रोज सुनवाई हो जो हुई और आज निल्वे आ चुका है दसकों तक चली न्याय प्रक्रिया और उस पूरी प्रक्रिया का अब समापन हुआ है किसी को विवीद्धा में एकता भारत के इस प्राण तत्व को समझना होगा तो वो आज के अइतियासिक देन का आज की घटना का जरूर उल्ले करेगा और ये घटना इतियास के पन्नों से उठावी नहीं है सवासो करूर देशवासी खुद आज एक नया इतियास रच रहे हैं झाल प्राण नहीं है